दग के देले दोस्तों बिना टाइम रास्ट किये वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों आपको बता दू कि अलू अर्जुन और रश्मी का मंधाना स्टार फिल्म कुष्पा 17 दिसंबर से सिनेमा घरों में दिखाया जा रहा है कुष्पा मूवी को इंडिया में लगभग 3000 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था जब योवसीज में ये मूवी 1000 स्क्रीन पर रिलीज हुई थी तो दोस्तों इस तरह से कुष्पा मूवी वर्ल डवाइट 4000 स्क्रीन पर रिलीज की गई थी दोस्तों आपको बतादूं कि ये एक आक्शन थ्रीलर मुवी है इस मुवी का निर्देशन सुकुमार सर ने की है कुश्पा मुवी की बजट की बात करें तो इस मुवी की बजट लगभग 150 करोड रुपए बताया जा रहा है फिल्म के कलेक्शन की बात करें तो ये मुवी कुरोना महामारी में भी बॉक्स ओफिस पर जबरदस्ट प्रदर्शन कर रही है कुश्पा मुवी पहले दिन बॉक्स ओफिस पर शांदार प्रदर्शन करते हुए 45 करोड 78 लाग रुपए की कमाई का रोपनिंग ली थी अगर बात करें इस मुवी के पहले वीक के कलेक्शन के बारे में तो पुश्पा मुवी पहले वीक में बॉक्स ओफिस पर 152 करोड 15 लाग रुपए का कलेक्शन करने में सफल रही थी जबकि यह मूवी दूसरे वीट में 40 करोड 85 रुपए का कलेक्शन करने में काम्याब रही है अगर बात करें इस मूवी के तीसरे वीट के डेवाइज कलेक्शन के बारे में अगर बात करें तो पुशपा मूवी का आप तक का वर्लडवाइज कलेक्शन तीन करोड 76 करोड हो गई है जगकर इस movie का पहले 16 दिनों का इंद्या अग्रोस कलेक्शन 249 करोड़ 50 लाग रुपे हो गई है अगर वर्ल डवाइज कलेक्शन की बात करें तो पुष्पा मूवी का अब तक का वर्ल डवाइज कलेक्शन 266 करोड़ रुपे हो गई है अगर overseas collection की बात करें तो ये movie overseas market में अब तक 27 करोड 50 लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। वही अगर बात करें। पुषपा मुवी के 17 वे दिन लाख रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। दोस्तों आपको बता दू कि कुरोना महामारी के बाव जूद भी अलू अर्जुन और रश्मी का मंधाना की ये movie box office पर जबर्दस्ट प्रदर्शन कर रही है। दोस्तों अगर आप पुषपा मुवी देख चुके हो तो आप हमें comment करके बताए कि आपको ये movie कैसी लगी। साथ ही साथ आपको पसकी acting सबसे ज्यादा अच्छी लगी। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही उमीद करती हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें। और फिल्मों के box office रिपोर्ट जाने के लिए filmy media चैनल को सबसक्राइब करें। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।